चैप्टर फिफ्थ का टाइटल है इच्छा शक्ति और कल्पना शक्ति का विकास तथा प्रेक्षा ध्यान। इस अध्याय से आप जान पाएंगे व्यक्ति की क्षमताएं क्या होती हैं, इच्छा शक्ति और कल्पना शक्ति क्या है, इच्छा शक्ति और कल्पना शक्ति का विकास कैसे किया जा सकता है और इनके विकास में प्रेक्षा ध्यान की क्या भूमिका हो सकती है। क्षमताएं। मानव में अनंत क्षमताएं होती हैं और वह अपना विकास इन्हीं क्षमताओं के आधार पर करता है। इनमें से कुछ क्षमताएं विशिष्ट होती हैं और कुछ क्षमताएं सामान्य होती हैं। ये क्षमताएं उसके मनोशरीर के आंतरिक कार्य होते हैं और ये आपस में इस प्रकार से गुथी हुई होती हैं कि इनमें विभेद करना प्रायः मुश्किल होता है। वास्तव में ये उसके मनोवैज्ञानिक उपकरण हैं जो उसकी क्रियाओं और उसके विकास को परिष्कृत करते हैं। व्यक्ति के जीवन में सीखने तथा जीवन जीने की कला में इन क्षमताओं का बहुत बड़ा योगदान होता है। इन क्षमताओं में से सात निम्न क्षमताएं बेहद महत्वपूर्ण हैं। ये हैं इच्छा शक्ति, कल्पना शक्ति, चिंतन शक्ति, अनुभव, अंतर्ज्ञान शक्ति, संवेदना और मेधा शक्ति या स्मरण शक्ति। क्या इन क्षमताओं को बढ़ाना कठिन है? इन क्षमताओं में वृद्धि करना प्राय कठिन माना जाता है, किंतु ऐसा असंभव नहीं है। प्रत्येक व्यक्ति में इन क्षमताओं का अपना अलग-अलग स्तर होता है और इस स्तर को निर्धारित करने वाले कई कारक होते हैं। किंतु यदि इन क्षमताओं को सही तरीके से समझ लिया जाए तो पर्याप्त मार्गदर्शन, प्रशिक्षण और अभ्यास के द्वारा इन क्षमताओं में अभिवृद्धि की जा सकती है। और ये क्षमताएं एक बार विकसित हो जाएं तो एक दूसरे की पूरक होकर के व्यक्ति के विकास में सहयोग करने की सहभागी बनती हैं। क्षमताओं का विकास किस लिए या क्यों किया जाए? अपने जीवन का विकास करने के लिए योग्यताओं एवं क्षमताओं का विकसित होना अति आवश्यक है, ताकि हम अपने जीवन को सार्थक बना सकें, अपने हर कार्य को सुचारू रूप से कर सकें। उपरोक्त क्षमताएं व्यक्तित्व विकास के लिए एवं जीवंत उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए बहुत उपयोगी साधन है। इसके अतिरिक्त ये क्षमताएं किसी भी परिस्थिति का विश्लेषण करने में, समस्या के समाधान में, सार्थक प्रतिक्रिया देने में, व्यक्ति के विकास में और सौहार्दपूर्ण संबंधों के निर्वहन में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाती हैं। इस अध्याय का पहला भाग है संकल्प शक्ति एवं इसका विकास। जीवन के विकास और प्रगति के लिए संकल्पों का होना आवश्यक है। विद्यार्थियों, अच्छे संकल्पों, दृढ़ संकल्पों के द्वारा व्यक्ति असंभव से असंभव कार्यों को भी सरलता से कर सकता है। वहीं यदि किसी कार्य को आधे अधूरे मन से या अधूरे संकल्पों के साथ शुरू किया जाए तो उसकी सं, उसकी पूर्ति होना, उनकी प्राप्ति होना संदिग्ध ही रहती है। ऐसा व्यक्ति प्रायः अपने कार्यों में असफल होता रहता है। इच्छा शक्ति है क्या?
इच्छा शक्ति मन की एक रचनात्मक और सकारात्मक क्रिया है। यह मन की वह दृढ़ स्थिति या दृढ़ शक्ति है जो हमें अनुकूल एवं प्रतिकूल, ज्ञात एवं अज्ञात समस्त परिस्थितियों में अनिश्चय लगने वाले कार्यों से निश्चित रूप से बचने के लिए तथा अभिष्ट लगने वाले कार्यों को निश्चित रूप से करने के लिए प्रेरित करती है एवं सक्षम बनाती है। इच्छा शक्ति एवं संकल्प शक्ति के प्रकार। इच्छा शक्ति के कई प्रकार बताए गए हैं। रॉबर्ट असागिलियो जो हुए मनोवैज्ञानिक हुए हैं, उन्होंने भी इच्छा शक्ति के कई प्रकारों का वर्णन किया है, पर इन्होंने मूल रूप से तीन प्रकारों की चर्चा की है। ये हैं कौशलतापूर्ण संकल्प, दृढ़ संकल्प तथा आध्यात्मिक संकल्प। कौशलतापूर्वक संकल्प ऐसे संकल्प होते हैं जिनमें व्यक्ति अपनी इच्छा या इरादों को बिना किसी दूसरे को क्षति पहुंचाए हुए किसी कौशल के द्वारा पूरा करते हैं। जैसे व्यक्ति अगर किसी कार्य को संपन्न करने में अपने आप को सक्षम नहीं पाता है तो वह किसी प्रलोभन या प्रोत्साहन का सहारा लेकर के उस कार्य को कर सकता है। दृढ़ संकल्पों के द्वारा व्यक्ति असंभव से असंभव कार्यों को सरलता से पूरा कर सकते हैं। आध्यात्मिक संकल्प वे संकल्प होते हैं जो व्यक्ति को उसके मूल उद्देश्यों की जानकारी में सहायक होते हैं। इन्हीं संकल्पों के द्वारा व्यक्ति को प्राकृतिक उद्देश्यों की प्राप्ति भी होती है, उसके भीतर में प्रेम, वात्सल्य के गुण भी जागृत होते हैं, उसमें आध्यात्मिकता के भाव भी बढ़ते हैं। संकल्पों का एक सामान्य प्रकार है विकसित और अविकसित संकल्प, और इसी आधार पर ऐसे व्यक्तियों के गुणों की चर्चा भी की गई है। विकसित या दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति मानसिक रूप से स्थिर विचार वाले होते हैं, ये गतिशील ऊर्जा युक्त होते हैं, निपुण, नियंत्रित एवं अनुशासित होते हैं, एकाग्र एवं चौकन्ने होते हैं, इनके अंदर धैर्यता का गुण पाया जाता है, किसी भी कार्य को करने में इनकी अग्रणी भूमिका होती है, ये निडर एवं साहसी होते हैं, इनकी समायोजन क्षमता बहुत अच्छी होती है, इनमें गलत कार्यों का विरोध करने की क्षमता भी होती है। वहीं अविकसित संकल्प वाले व्यक्ति अस्थिर विचारों वाले होते हैं, यह अपनी विचारों को स्पष्ट रूप से प्रकट करने में असमर्थ होते हैं, अपनी क्रियाओं के अंदर भी ये लोग स्थिर नहीं होते, इनके भीतर में कई प्रकार के अंतर्द्वंद चलते रहते हैं, अपने आप को हीन भावनाओं से ग्रसित पाते हैं, इनमें प्रतिरोध करने की क्षमता भी कम होती है। संकल्पों का विकास। संकल्पों को विकसित करने की कई विधियाँ हो सकती हैं। सर्वप्रथम अगर हम छोटे-छोटे संकल्प लें तो इससे धीरे-धीरे हम अपनी संकल्प शक्ति को दृढ़ कर सकते हैं। अणुव्रत नियमों का पालन करके भी अपनी संकल्प शक्ति को बढ़ाया जा सकता है। प्रतिदिन छोटे-छोटे नियम या संकल्प लेकर के भी हम अपनी संकल्प शक्ति को बढ़ा सकते हैं। नियमित रूप से श्वास परीक्षा, प्राणायाम एवं प्रेक्षा ध्यान का अभ्यास करने से भी हमारी संकल्प शक्ति बढ़ती है। संकल्पों को दृढ़ करने में, बढ़ाने में सबसे महत्वपूर्ण प्रविधि है अनुप्रेक्षा। इसके नियमित अभ्यास से किसी भी प्रकार के संकल्पों को बढ़ाया जा सकता है।
संकल्पों या इच्छा शक्ति को क्रियान्वित करने के स्तर। विद्यार्थियों, संकल्पों को क्रियान्वित करने के छह स्तर हैं। पहला है उद्देश्य की स्पष्टता। हमें सबसे पहले जिस संकल्प को प्राप्त करना है उसका उद्देश्य हमें स्पष्ट होना चाहिए। उसके बाद में उद्देश्य की प्राथमिकता। यदि कई उद्देश्य हमारे भीतर में विद्यमान हैं तो हमें अपनी रुचि और योग्यता के अनुरूप किसी एक को प्राथमिकता देनी चाहिए। उसके बाद में हमें एक कुशल योजना का निर्माण करना चाहिए, जिसके भीतर में हमें उन संभावित स्रोतों और संभावना का भी पता लगाना चाहिए जो हमें इनकी पूर्ति में सहायक बनेंगी। अगला चरण है क्रियान्विति का, जिसमें व्यक्ति अपनी समस्त क्षमताओं को एक साथ नियोजित करके प्रस्तुत करता है। इस क्रियान्विति के क्रम में विद्यार्थियों संयम एवं त्याग के नियम का भी पालन करना चाहिए, अर्थात हमेशा धैर्य बना करके रखें और निरंतर प्रयत्न करते रहें। वहीं जो उद्देश्य की प्राप्ति में आपके अनर्थक कार्य हैं या जिन कार्यों में आपका समय तथा संसाधन व्यर्थ नष्ट होते हैं, उनका आपको त्याग करना चाहिए। क्रियान्विति के क्रम में ही हमें ये बात भी ध्यान रखनी चाहिए कि कई बार हमें अपने निर्णय जो हैं उनके अंदर परिवर्तन भी करना आवश्यक होता है, तो उसके लिए हमें घबराना नहीं चाहिए। अपने निर्णयों के नवीनीकरण के लिए हमें तैयार रहना चाहिए तथा अपने संकल्पों के प्रति हमें दृढ़ रहना चाहिए। इन छह स्तरों की अनुपालना करके हम अपने संकल्पों की पूर्ति कर सकते हैं। इस अध्याय का दूसरा भाग है कल्पना। विद्यार्थियों, कल्पना व्यक्ति की एक मानसिक प्रक्रिया है। कल्पना दाएँ मस्तिष्क का कार्य होती है। यह क्रिया अभाषी होती है, अतार्किक होती है। कल्पना की प्रक्रिया में व्यक्ति पूर्व अनुभवों के आधार पर एक नवीन रचना का निर्माण करता है और जब यह नवीन रचना उसके प्रयासों से वास्तविक रूप ले लेती है, तब वह कल्पना नहीं रहती, तब वह एक नवीन रचना का रूप ले लेती है। कल्पना की जो क्रिया है, उस कल्पना की क्रिया में और भी क्रियाएँ उसका सहयोग देती हैं। कल्पना की क्रिया दाएँ मस्तिष्क की क्रिया है, अतः व्यक्ति जितना शिथिल एवं एकाग्र होगा उसकी कल्पना शक्ति उतनी ही अच्छी होगी। कल्पना के अंदर हम जो वस्तुएँ देखते हैं या जो उसकी मूल कल्पित द्रव्य होते हैं, वे वास्तविक नहीं होते, वे काल्पनिक ही होते हैं। मनोविश्लेषणवादी मनोवैज्ञानिक कल्पना शक्ति को हमारे जीवन के अंदर तनाव मुक्ति का एक बहुत अच्छा साधन मानते हैं। इनका मानना है कि हमारी अतृप्त इच्छाओं की पूर्ति इनके द्वारा हो सकती है, जिससे कि हम तनाव से मुक्त होते हैं। कल्पनाओं के प्रकार। कल्पनाओं के कई प्रकारों का उल्लेख किया गया है। मनोवैज्ञानिक ड्रेवर ने कल्पनाओं के मूल रूप से दो प्रकार बताए हैं, एक रिप्रोडक्टिव इमेजिनेशंस, पुनरुत्पादक कल्पनाएँ, और दूसरा रचनात्मक या कंस्ट्रक्टिव इमेजिनेशंस। पुनरुत्पादक कल्पनाएँ ऐसी कल्पनाएँ होती हैं जिनकी उत्पत्ति किसी बाह्य निर्देशन या बाह्य प्रेरणा से होती है। जब हम भूतकाल के किसी घटना को, किसी कहानी को पढ़ रहे होते हैं और उनको देख करके यदि उनके पात्र हमारे सामने सजीव रूप से प्रकट होने लगते हैं तो इस प्रकार की कल्पना को रिप्रोडक्टिव इमेजिनेशन कहा जाता है। रचनात्मक कल्पनाएँ, ये कल्पनाएँ ये स्वयं के नियंत्रण से होती हैं। इन कल्पनाओं के लिए आंतरिक निर्देशन होता है। इन कल्पनाओं के भी दो प्रकार होते हैं, एक निष्क्रिय और दूसरा सक्रिय। निष्क्रिय रचनात्मक कल्पना अपने आप से घटित होने वाली कल्पना होती है, ये अनियंत्रित होती है, ये स्वतः ही उत्पन्न होती है और स्वतः ही विलीन भी हो जाती है। वहीं सक्रिय रचनात्मक कल्पना को व्यक्ति किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए करता है, यह एक नियंत्रित प्रक्रिया होती है। इस सक्रिय रचनात्मक कल्पना के भी दो भाग होते हैं, एक क्रियात्मक और दूसरा सौंदर्यात्मक। क्रियात्मक जो कल्पना होती है वह कल्पना मूल रूप से भौतिक वस्तुओं के निर्माण से संबंधित, पुलों, इमारतों के निर्माण से संबंधित होती है या किसी प्रकार के वैज्ञानिक सिद्धांत को स्पष्ट प्रमाणीकरण के लिए की जाती है। वहीं सौंदर्यात्मक कल्पनाएँ कला साहित्य के क्षेत्र से संबंधित होती हैं। कल्पना शक्ति के उपयोग। कल्पना शक्ति हमारी स्मरण शक्ति को बढ़ाने में सहायक होती है, योजना को सशक्त बनाने में उपयोगी होती है, नई विषय वस्तुओं के अधिगम में उपयोगी बनती है, नई वस्तुओं के निर्माण में सहयोगी होती है, नहर, पुलों, भवनों आदि के मानचित्रों के निर्माण में सहयोगी बनती है, साहित्य सृजन तथा लेखन में उपयोगी है। इसके अलावा विद्यार्थियों, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में कल्पना शक्ति का उपयोग होता है। कल्पना शक्ति का उपयोग सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही अर्थों में हो सकता है। यह आपकी विवेक शक्ति पर निर्भर करता है कि आप इसका किस प्रकार से उपयोग करते हैं। कल्पना शक्ति को विकसित करने की विधियाँ। कल्पना शक्ति को विकसित करने के कई उपाय बताए गए हैं, जिनमें से कुछ इस प्रकार से हैं। हम किसी भी वस्तु को जो हमें पसंद हो उसे कुछ पलों के लिए देखें और देखने के बाद में हम आँखें बंद कर लें और पुनः बंद आँखों से उसे देखने का अभ्यास करें। और जब तक वह वस्तु हमें वैसी की वैसी दिखाई ना दे तब तक हम इस अभ्यास को बार-बार दोहराएँ। इस अभ्यास को दोहराने से हमारी कल्पना शक्ति में संवर्धन होता है। अगला उपाय है संकेत या चिन्हों का विश्लेषण करके। विद्यार्थियों, कई बार हमें कल्पना में कई संकेत या चिन्ह भी दिखाई देते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी सफलता से संबंधित कोई कल्पना आपने देखी, कोई स्वप्न आपने देखा, तो हो सकता है उसमें वह आपको उसी रूप में दिखाई ना दे। आपको वह हो सकता है किसी पर्वत पर एक लहराते हुए झंडे के रूप में दिखाई दे। तो अगर आप इस प्रकार के संकेतों या चिन्हों का विश्लेषण करने का प्रयास करते हैं, अभ्यास करते हैं, तो इससे भी आप अपनी कल्पना शक्ति को बढ़ा सकते हैं।
प्रेक्षा ध्यान के द्वारा भी कल्पना शक्ति को बढ़ाया जा सकता है। कल्पना शक्ति में व्यक्ति मानसिक प्रहस्तन करता है, अर्थात वह अपने पूर्व अनुभव के आधार पर एक नवीन रचना का निर्माण जोड़ तोड़ करके करता है। मानसिक प्रहस्तन तभी सही तरह से हो सकता है जब व्यक्ति शारीरिक एवं मानसिक रूप से तनाव से मुक्त हो, उसका मन स्थिर अवस्था में हो। और इनके लिए कई प्रकार की विधियाँ बताई गई हैं, उन्हीं में से एक विधि है प्रेक्षा ध्यान। प्रेक्षा ध्यान पद्धति के नियमित अभ्यास के द्वारा जहाँ आप एक तरफ अपने शारीरिक और मानसिक तनाव से मुक्त होते हैं, वहीं आपके भीतर में एकाग्रता बढ़ती है, आपका मन स्थिर होने लगता है, आपकी जो शक्ति के केंद्र हैं शरीर के अंदर चैतन्य केंद्र, वे जागृत होने लगते हैं, क्षमताओं में संवर्धन होने लगता है। इन सभी का प्रभाव सम्मिलित रूप से हमारी कल्पना शक्ति पर भी पड़ता है। कल्पना और चिंतन, विद्यार्थियों, ये दोनों ही मानसिक प्रक्रियाएँ हैं और दोनों ही समानार्थक प्रतीत होती हैं, किंतु दोनों में एक विभेद भी है। विभेद यह है कि कल्पना में जहाँ हम बिना किसी उद्देश्य के किसी क्रिया को करते हैं, वहीं चिंतन की प्रक्रिया सौ उद्देश्यपूर्ण होती है, अर्थात चिंतन में किसी एक समस्या का समावेश होता है जिसके समाधान के लिए हम चिंतन की क्रिया करते हैं। चिंतन की क्रिया नियंत्रित होती है, वहीं कल्पना की प्रक्रिया अनियंत्रित होती है। कल्पना में हमारा कई स्पष्ट लक्ष्य नहीं होता है। कल्पना और स्मरण, कल्पना और स्मरण भी आपस में बहुत संबंधित हैं। ऐसा लगता है कि दोनों एक ही प्रक्रिया हैं, क्योंकि दोनों ही अतीत के अनुभवों पर निर्भर करती हैं, किंतु फिर भी ये आपस में अलग भी हैं। कल्पना में जहाँ हम पुराने तथ्यों के आधार पर नवीन रचना का निर्माण करते हैं, वहीं स्मरण में हमने जो पूर्व तथ्य अपनी स्मृति में सजोए थे उनको दोबारा से याद करने का प्रयत्न करते हैं। कई बार कल्पना शक्ति को स्मरण का सहारा लेना पड़ता है, वहीं स्मरण शक्ति को भी कई बार कल्पना शक्ति का सहारा लेना पड़ता है। कल्पना और प्रत्यक्षीकरण, प्रत्यक्षीकरण और कल्पना दोनों मानसिक प्रक्रियाएँ कई अर्थों में समानता रखती हैं, लेकिन कई अर्थों में ये भिन्न भी हैं। जैसे कल्पना में हमारे सामने वास्तविक रूप से कोई उद्दीपन नहीं होता है, वहीं प्रत्यक्षीकरण के अंदर हमारे सामने ज्ञानेंद्रियों के सामने कोई ना कोई उद्दीपक विद्यमान रहता है। कल्पना काल्पनिक है, प्रत्यक्षीकरण वास्तविक क्रिया है जिसके द्वारा हम किसी वास्तविक वस्तु का ज्ञान प्राप्त करते हैं।
कल्पना एवं प्रतिमा दोनों ही मानसिक प्रक्रियाएं समान होते हुए भी आपस में भिन्न हैं। कल्पना, जैसे हम बार-बार आपको दोहराते आए हैं कि पूर्व तथ्यों के आधार पर नवीन रचना का निर्माण किया जाता है, किंतु प्रतिमा के अंदर जो हमारा पूर्व प्रत्यक्षीकरण था उसे वैसा का वैसा दोबारा पुनर्जागृत किया जाता है। इसमें किसी प्रकार का कोई जोड़-तोड़ नहीं किया जाता। कल्पना में जहां हम जोड़-तोड़ करके नवीन रचना बनाते हैं, वहीं प्रतिमा में जो पूर्व में रचना की गई थी उसी को वैसा का वैसा देखने का प्रयास करते हैं। अगला चैप्टर है सिक्स चैप्टर, जिसका शीर्षक है चिंतन का विकास और संवेगों का नियंत्रण एवं प्रेक्षा ध्यान। इस अध्याय में आप जानेंगे चिंतन क्या है, चिंतन प्रक्रिया से संबंधित विभिन्न पदों, उसकी परिभाषा, तत्व, साधन, पदार्थ, संप्रत्यय आदि के बारे में भी आप जानकारी प्राप्त करेंगे। साथ ही साथ चिंतन प्रक्रिया का विकास प्रेक्षा ध्यान के द्वारा किस प्रकार से किया जा सकता है, इसे भी इस अध्याय में बताया जाएगा। इसी अध्याय का जो दूसरा भाग है उसके अंदर आपको संवेगों की जानकारी दी जाएगी। संवेग क्या है, भावनात्मक रूप से विकसित या संतुलित व्यक्ति की विशेषताएं क्या होती हैं, संवेगों का परिष्कार किस प्रकार से संभव है आदि की जानकारी आप प्राप्त करेंगे। संवेगाभिव्यक्ति के समय व्यक्ति में किस-किस प्रकार के शारीरिक परिवर्तन आते हैं, इनकी भी जानकारी आपको दी जाएगी। साथ ही प्रेक्षा ध्यान के द्वारा संवेगों का नियंत्रण किस प्रकार से किया जा सकता है, इसकी चर्चा भी इस अध्याय में हम करेंगे। पहला भाग, चिंतन का विकास और प्रेक्षा ध्यान। चिंतन अन्य मानसिक प्रक्रियाओं की तुलना में एक अत्यधिक जटिल प्रक्रिया है। यह व्यक्ति के ज्ञानात्मक व्यवहार का जटिल स्वरूप है। इस प्रक्रिया में कल्पना, स्मरण, अनुमान, समझ आदि क्रियाओं का भी सहयोग लिया जाता है। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में चिंतन शक्ति का अपना योगदान होता है। व्यक्ति की विचारशील अवस्था का नाम चिंतन है, जिसमें विभिन्न दृष्टियों से किसी एक बात को देखने या समझने का प्रयास किया जाता है। चिंतन के अंतर्गत हम किसी विचार के प्रति जागरूक होते हैं, उसको जांचते हैं, उसकी समालोचना करते हैं, तुलना करते हैं, प्रश्न प्रति प्रश्न करते हैं, विश्लेषण करते हैं, बार-बार दोहराते हैं और उससे संबंधित बातों को सामने लाने का प्रयत्न करते हैं।
चिंतन की परिभाषाएँ। चिंतन को अनेक मनोवैज्ञानिकों ने परिभाषित किया है, कुछ परिभाषाएँ आपके सामने हैं। कॉलिंग तथा ड्रिवर के अनुसार चिंतन प्राणी का परिस्थिति के प्रति चेतन समायोजन है। वहीं वुडवर्थ चिंतन को बाधाओं के निवारण का एक साधन मानते हैं। वॉरेन के अनुसार चिंतन एक विचारात्मक प्रक्रिया है जिसका स्वरूप प्रतीकात्मक होता है तथा इसकी उत्पत्ति व्यक्ति के सामने उपस्थित किसी समस्या या क्रिया से होती है। चिंतन प्रक्रिया के तत्व। मनोवैज्ञानिकों ने चिंतन की प्रक्रिया में कुछ महत्वपूर्ण तत्व इस प्रकार से बताए हैं। पहला तत्व है समस्या का उपस्थित होना। चिंतन की प्रक्रिया तभी शुरू की जा सकती है जब हमारे सामने कोई समस्या विद्यमान हो। समस्या के विद्यमान होने के बाद में हमें उसके लिए, उसके हल के लिए एक दिशा को निर्धारित करना आवश्यक होता है। दिशा को निर्धारित करने के बाद में उस दिशा की तरफ़ हमें अग्रसर होना होता है। इस पूरी प्रक्रिया में हमें प्रयास एवं त्रुटि विधि का प्रयोग करते हुए बार बार प्रयोग करने होते हैं, समाधान को प्राप्त करने का प्रयास करना होता है। इस पूरी प्रक्रिया में जहाँ व्यक्ति एक तरफ़ क्रियाशील होता है, वहीं दूसरी तरफ़ उसके भीतर में आंतरिक भाषा भी उपस्थित रहती है। चिंतन के साधन। विद्यार्थियों, चिंतन के तीन मुख्य साधन या उपकरण माने गए हैं। पहला पदार्थ, दूसरा संप्रत्यय, तीसरा प्रतीक या चिन्ह। पदार्थ। कोई भी चिंतन प्रक्रिया बिना पदार्थ के शुरू नहीं हो सकती। पदार्थ का अपना एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। यह काल्पनिक या वास्तविक रूप में उपस्थित होकर चिंतन प्रक्रिया को शुरू करता है। उस पदार्थ विशेष के प्रति जो हमारा ज्ञान होता है, उसे संप्रत्यय कहते हैं। किसी भी समस्या के समाधान में अलग अलग व्यक्तियों के अलग अलग संप्रत्यय हो सकते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि एक ही समस्या के प्रति सभी लोगों के संप्रत्यय समान हों। तीसरा जो प्रमुख है, वह है प्रतीक या चिन्ह। प्रतीक और चिन्ह का चिंतन की प्रक्रिया में बहुत बड़ा योगदान होता है। प्रतीक चिन्ह का बोधक होता है और चिन्ह प्रतीक का बोधक होता है। ये दोनों आपस में मिले हुए होते प्रतीक शब्द होता है, जैसे जोड़, इस शब्द के लिए चिन्ह जो हम प्रयोग करते हैं वह प्लस का साइन। इसी प्रकार खतरा अगर कोई प्रतीक है तो उसका चिन्ह लाल रंग का निशान हो सकता है।
चिंतन के आधार या दृष्टिकोण। प्रत्येक व्यक्ति में चिंतन करने या सोचने के विशेष तरीके या दृष्टिकोण होते हैं। व्यक्ति जीवन में जैसे जैसे विकास करता जाता है वैसे वैसे उसके ये दृष्टिकोण विकसित होते जाते हैं। पहली बार जब हम किसी व्यक्ति या परिस्थिति के संपर्क में आते हैं तो जो अनुभव हमें पहली बार होता है, वह हमारे भीतर में एक संस्कार का रूप ले लेता है। और अगली उसी परिस्थिति या व्यक्ति के सामने आने पर हम उस पूर्व अनुभव के आधार पर ही उस अगली परिस्थिति या उस घटना का विश्लेषण करते हैं या निर्धारण करते हैं। जैसे जैसे व्यक्ति अपनी उम्र में बढ़ता जाता है, उसका अनुभव भी बढ़ता जाता है। उम्र और अनुभव के साथ साथ में आवश्यकता अनुसार व्यक्ति के जो दृष्टिकोण होते हैं, उनमें भी परिवर्तन आने लगता है। कई बार जब व्यक्ति अपने पूर्व दृष्टिकोण के आधार पर किसी घटना को नहीं समझ पाता है, उसका विश्लेषण नहीं कर पाता है, तब भी अचेतन रूप से उसके दृष्टिकोण स्वतः ही धीरे धीरे परिवर्तित होने लगते हैं। चिंतन की आधारभूत दक्षताएँ। सुदृढ़ चिंतन के लिए विद्यार्थियों निम्न दक्षताएँ होना आवश्यक हैं। पहला, परिभाषा। चिंतन के केंद्र में जितने भी शब्द आए, जिस समस्या से संबंधित जितने भी पद हों, उन्हें परिभाषित करने का सामर्थ्य आप में होना चाहिए। अनाग्रह, इस प्रक्रिया में हमें पूर्व के किसी प्रकार के दृष्टिकोण या आग्रह नहीं रखने चाहिए। अच्छा चिंतन तभी हो सकता है जब हम पूर्वाग्रह से मुक्त हों। इसके लिए अनेकांत का दृष्टिकोण बहुत ही उपयोगी है। प्रश्न करना एवं बार बार प्रश्न करना चिंतन प्रक्रिया को बहुत उपयोगी बना देता है। बार बार प्रश्न करने से हमें उस समस्या का स्पष्ट समस्या को स्पष्ट करने में सहयोग मिलता है। वैचारिक प्रवाह को लिखना, उस समस्या से संबंधित जो भी जानकारी आपके पास में हो उसे आप लिखने की सामर्थ्य भी रखें। लिखने के बाद में उस समस्या का जो जानकारी आपने लिखी है, वर्गीकरण एवं प्राथमिकता का निर्धारण भी करें। इस वर्गीकरण एवं प्राथमिकता के निर्धारण से भी समस्या में और अधिक स्पष्टता आती है। इसके बाद में हमें विभिन्न तथ्यों का विश्लेषण करना होता है। विश्लेषण करने के आधार बाद में उन तथ्यों के आधार पर हम कई प्रकार के अनुमान लगाते हैं और उन अनुमानों का आपस में तुलना करते हैं। इन अनुमानों और उनकी तुलना के उपरांत हम परिकल्पनाओं का निर्माण करते हैं। विद्यार्थियों की भी परिकल्पना किसी समस्या का संभावित समाधान होती है जब तक कि वह मिथ्या घोषित ना हो जाए।
के उपरांत जो परिणाम हमें प्राप्त होने वाले हैं, उनका विशेषीकरण या सामान्यकरण करने का प्रयास किया जाता है। अगले पद में समालोचनात्मक परीक्षण या कसौटी, जिसमें जो पूर्व में हमने परिकल्पनाएँ बनाई हैं, उनकी विश्लेषण, उनका समालोचना करना होता है। और अंत में विभिन्न जो विकल्प हमारे सामने उपस्थित होते हैं, उन विकल्पों में से किसी एक सर्वोत्तम विकल्प का चयन कर समस्या का समाधान किया जाता है। चिंतन का विकास एवं प्रेक्षा ध्यान। विद्यार्थियों, चिंतन की प्रक्रिया को प्रभावित करने के कई कारक हो सकते हैं, परंतु मानसिक तनाव तथा संवेगात्मक अस्थिरता प्रमुख कारक है। व्यक्ति जितना अधिक सांवेगिक रूप से अस्थिर होगा या तनावग्रसित रहेगा, उतना ही उसके भीतर में एकाग्रता का अभाव होगा। और एकाग्रता का अभाव होने की वजह से वह उस समस्या से संबंधित पदों का सही तरीके से विश्लेषण नहीं कर पाएगा, समझ नहीं पाएगा। उसके समाधान के जो विकल्प हैं उनके ऊपर भी वह सही दृष्टि से विचार नहीं कर पाएगा। जीवन विज्ञान जहां जीवन जीने की कला हमें सिखाता है, वहीं इसका जो प्रायोगिक पक्ष है प्रेक्षा ध्यान पद्धति। प्रेक्षा ध्यान के प्रयोगों के द्वारा व्यक्ति अपना शारीरिक एवं मानसिक परिष्कार करता है। ये दोनों ही पक्ष व्यक्ति की चिंतन प्रक्रिया को सुदृढ़ और सुव्यवस्थित रूप प्रदान करते हैं। प्रेक्षा ध्यान प्रक्रिया में अगर हम चर्चा करें तो कायोत्सर्ग तनाव मुक्ति का एक सहज, सरल और सर्वोत्कृष्ट उपाय है। कायोत्सर्ग के अभ्यास के द्वारा व्यक्ति अपने शारीरिक और मानसिक तनाव से मुक्त होता है। अगला प्रयोग अंतर्यात्रा का है। अंतर्यात्रा के प्रयोग में हम शक्ति केंद्र से ज्ञान केंद्र तक चित्त की यात्रा करते हैं, जिससे शक्ति केंद्र पर जो हमारी ऊर्जा जो अनिष्ट कार्यों में प्रवृत्त है उसको हम ऊर्ध्वारोहण कर सकारात्मक कार्यों में संलग्न कर सकते हैं। श्वास परीक्षा के अभ्यास से जहां एक तरफ हमें पर्याप्त ऑक्सीजन की आपूर्ति होती है, पर्याप्त ऊर्जा का निर्माण शरीर में होता है, वहीं मन की चंचलता भी रुकती है। श्वास का और मन का बहुत गहरा संबंध है विद्यार्थियों। मन जितना अधिक चंचल होगा, श्वास भी उतना ही छोटा और तीव्र होगा। जितना श्वास संयम संयम और लयबद्ध रूप से लिया जाएगा, उतना ही मन पर भी हमारा नियंत्रण होगा। शरीर प्रेक्षा, चैतन्य केंद्र प्रेक्षा, लेशा ध्यान आदि के प्रयोगों के द्वारा भी हम अपने शारीरिक मानसिक उद्वेगों का भी परिष्कार कर सकते हैं।
लेश्या ध्यान के प्रयोग, रंगों का ध्यान हमारे आभा मंडल को शुद्ध बनाते हैं। आभा मंडल की शुद्धता से हमारे भावों की शुद्धता होती है, हमारे विचारों की शुद्धता होती है। जैसे हमारे भाव होते हैं वैसा ही हमारा व्यवहार और आचरण भी होता है। कुल मिलाकर अगर हम प्रेक्षाध्यान पद्धति का नियमित अभ्यास करें तो इसके द्वारा हम हमारे तनावों से मुक्ति पा सकते हैं, सांवेगिक रूप से हम संतुलित बन सकते हैं। और जो व्यक्ति तनाव से मुक्त होगा, सांवेगिक रूप से स्थिर होगा, उस व्यक्ति में चिंतन की प्रक्रिया, चिंतन की क्षमता दूसरों की अपेक्षा अधिक होगी। इस प्रकार हमने इस अध्याय में चिंतन से संबंधित पदों को जाना। धन्यवाद।